हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनवाड़ी बहनों का फिर से एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पोषण ट्रैकर ऐप इक्कीस दशमलव दो में सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका बहनों को अपनी ई के वाई सी को कैसे पूर्ण करना है। साथ ही जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका की के वाई सी पूर्ण करने में जो समस्याएँ आ रही हैं, जैसे मोबाइल नंबर की समस्या, मोबाइल नंबर वेरीफाई ना होने के कारण आपकी के वाई सी नहीं हो पा रही है, या एरर आने के कारण, या पिन जनरेट ना होने के कारण आप जो पिन बना रही हैं वह पिन गलत बताता है। तो इन सभी समस्याओं के कारण जिन आंगनबाड़ी बहनों एवं सहायिका बहनों की ई के वाई सी नहीं हो पा रही है, तो उन सभी को इन समस्याओं को सुधार कर किस प्रकार से अपनी ई के वाई सी को पूर्ण करना है, आज की वीडियो में सारी जानकारी वीडियो में देने वाली हूं। तो आप सभी बहनें वीडियो में अंत तक बनी रहें। चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को अपनी अन्य बहनों में शेयर अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको अपने पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका की ई के वाई सी करने के लिए आपको नीचे मोर या ज़्यादा वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यदि आपको सहायिका की करना है तो आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको update A W H profile का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सहायिका की के वाई सी वाला पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको कंप्लीट ई के वाई सी वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है, ब्लू लाइन को। इसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुलता है। यहाँ पर आपको सहायिका का आधार नंबर डाल देना है। तो चलिए यहाँ पर हम आधार नंबर डाल देते हैं। आधार भरने के बाद आपको कैप्चा कोड भर देना है। कैप्चा कोड यहाँ पर जैसा दिखाई दे रहा है आपको वैसा ही सेम यहाँ पर भरना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से नोटिस आ गया। यहाँ पर लिखा हुआ है Aadhaar number do is not have verified on mobile. इसका मतलब है कि आपने जो आधार नंबर दर्ज किया है अपनी सहायिका का, उस आधार नंबर से कोई भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है। तो यहाँ पर आपकी सहायिका को मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवाना होगा अपने आधार पर। इसके बाद उनकी के वाई सी कंप्लीट हो पाएगी। आधार नंबर पर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवाने के लिए आपको आधार अपडेशन केंद्र पर जाना होगा, जहां पर आधार संबंधित कार्य होता है, तो वहां मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। इसके बाद आप 24 घंटे के बाद सहायिका की के वाई सी को पूर्ण कर सकती हैं। तो इस, तो चलिए हम सहायिका की ई के वाई सी पुनः फिर से करके देखते हैं। बहनों, जो के वाई सी के लिए मोबाइल नंबर वेरीफाई जो करवाती हैं आप लोग, वह 24 घंटे के बाद अपडेट हो जाता है। तो मैंने जो सहायिका की के वाई सी की थी उनके द्वारा मोबाइल नंबर अपडेट करवा दिया गया है और वह 24 घंटे में अपडेट हो चुका है। तो अब हम पुनः उनकी के वाई सी करने वाले हैं। तो हमें फिर से कंप्लीट ई के वाई सी वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है। आधार के 12 डिजिट यहाँ पर हमें डाल देना है। इसके बाद हमें कैप्चा कोड डाल देना है।
इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर ओटीपी के लिए पेज आ चुका है। यहाँ पर ओटीपी 10 मिनट के लिए वैलिड रहेगी। तो चलिए ओटीपी डाल देते हैं यहाँ पर। छः अंकों की ओटीपी आ चुकी है, मेरे द्वारा प्रविष्ट कर दी गई है। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो देखिए ekyc कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप नीचे ब्लू कलर में अलाउ वाले बटन को क्लिक करती हैं तो इस तरह से KYC कंप्लीट हो जाती है। देखिए ekyc has been successfully completed लिखा आ चुका है और go to my profile click कर देना है। तो थोड़ी ही देर बाद आप देखेंगी तो देखिए यहाँ पर ग्रीन टिक भी आ चुके हैं। ग्रीन दो टिक आ चुके हैं, मतलब ekyc सक्सेसफुल हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। तो इस प्रकार आप सभी आंगनबाड़ी बहनें अपनी ekyc को कंप्लीट कर सकती हैं। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनें एवं सहायिका बहनों की जिनकी नहीं हुई है तो वह वह अपनी ekyc को कंप्लीट कर सकती हैं। तो बहनों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक अवश्य करें एवं वीडियो को अपनी अन्य बहनों में शेयर अवश्य करें।